जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग जो डिस्कशन कर रहे थे Mcq Questions के बारे में, हम सभी लोग डिस्कशन कर रहे थे Mcq Questions question के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। ये हमारे Mcq question जो है रेलवे CBT 2 जो हमारे railway Alp का जो एग्ज़ाम होगा, railway ALP CBT two two और जो है DRDO, ISRO, SAIL, BARC और जो भी हमारे ऑल अदर जो भी टेक्निकल एग्ज़ाम होते हैं उन टेक्निकल एग्ज़ामों के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। पिछली क्लास में हमने जो है 100 नंबर क्वेश्चन तक देखा था, 100 नंबर क्वेश्चन तक देखा था। आज हम लोग डिस्कशन करेंगे, उसके आगे से जो है क्लास को जो है कंटिन्यू करेंगे। 101 नंबर क्वेश्चन से हम लोग जो है डिस्कशन करेंगे। यह क्वेश्चन जो हमारा क्या कहते हैं आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। पैरेलल सैंक क्वेश्चन हमारा, पैरेलल सैंक एंड मिल को स्प्रिंग कॉलेट में किसमें बांधा जाता है। क्वेश्चन है हमारा 101 नंबर क्वेश्चन है, पैरेलल सैंक एंड मिल को स्प्रिंग कॉलेट में किसमें बांधा जाता है। ऑप्शन है पैरेलल सैंक के डायमीटर से कम, नेक्स्ट ऑप्शन है पैरेलल सैंक से डायमीटर से अधिक, नेक्स्ट ऑप्शन है पैरेलल सैंक के डायमीटर के बराबर, नेक्स्ट ऑप्शन है कटर के साइज के बराबर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, parallel shank के डायमीटर के बराबर जो है बांधा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन था हमारा पैरेलल सैंक एंड मिल को स्प्रिंग कॉलेट में किसके किसमें बांधा जाता है। पैरेलल सैंक के डायमीटर के जो है बराबर जो है बांधा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 102 नंबर क्वेश्चन है, रफ मिलिंग में हैवी फीड और कट की गहराई पर निर्भर करती है। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी पटना में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा 102 नंबर क्वेश्चन है, रफ मिलिंग में हैवी कट, रफ में अगर हम मिलिंग मशीन में रफ मिलिंग कर रहे हैं तो उसमें जो हैवी कट और कट की गहराई डेप्थ ऑफ कट पर निर्भर करती है। ऑप्शन है वर्क पीस की सुदृढ़ता पर, नेक्स्ट ऑप्शन है मशीन की सुदृढ़ता पर, नेक्स्ट ऑप्शन ऑपरेटर की सुदृढ़ता पर, नेक्स्ट ऑप्शन ए व बी दोनों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए व बी दोनों। वर्क पीस की सुदृढ़ता और जो है मशीन की सुदृढ़ता पर जो है निर्भर करती है। हैवी कट और डेप्थ ऑफ कट जो है मिलिंग मशीन पर जो है निर्भर करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए व बी जो है दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 103 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फिनिश मिलिंग का उद्देश्य है? क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा फिनिश मिलिंग का उद्देश्य है? ऑप्शन है वर्क पीस को आवश्यक डायमेंशनों तक बनाना, नेक्स्ट ऑप्शन वर्क पीस को आवश्यक सरफेस फिनिश में बनाना, नेक्स्ट ऑप्शन है ए व बी दोनों, नेक्स्ट ऑप्शन है न ए और न बी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों। क्वेश्चन था हमारा 103 नंबर क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा फिनिश मिलिंग का उद्देश्य है? फिनिश मिलिंग का उद्देश्य है वर्क पीस को आवश्यक डायमेंशन तक बनाना, नेक्स्ट ऑप्शन वर्क पीस को आवश्यक सरफेस फिनिश में बनाना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 104 नंबर क्वेश्चन है, 104 नंबर क्वेश्चन है, अच्छी सरफेस प्राप्त करने के लिए फिनिश मिलिंग के लिए उपयुक्त मशीनिंग अलाउंस होना चाहिए। मशीनिंग अलाउंस जो है कितना होना चाहिए? क्वेश्चन है हमारा 104 नंबर क्वेश्चन है, अच्छी सरफेस प्राप्त करने के लिए अगर हम मिलिंग मशीन में जो है सरफेस क्लीन तैयार कर रहे हैं तो उसमें जो है अच्छी फिनिशिंग जो है हाई क्वालिटी की जो फिनिशिंग होती है उसको प्राप्त करने के लिए फिनिशिंग के लिए उपयुक्त मशीनिंग अलाउंस, मशीनिंग अलाउंस जो है कितना होना चाहिए? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है 0.1 सौ माइक्रोन, नेक्स्ट ऑप्शन है 0.2, नेक्स्ट ऑप्शन है 0.5, नेक्स्ट ऑप्शन है 0.8। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 0.5। 0.5 जो है मशीनिंग अलाउंस जो है छोड़ा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है हमारा 105 नंबर क्वेश्चन है, रफ मिलिंग ऑपरेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है? कौन सा जो है महत्वपूर्ण नहीं है? रफ मिलिंग ऑपरेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है सरफेस फिनिशिंग की क्वालिटी, नेक्स्ट ऑप्शन है मशीन की सुदृढ़ता, नेक्स्ट ऑप्शन है कट की गहराई, नेक्स्ट ऑप्शन है वर्क पीस की सुदृढ़ता। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, machine surface finish की क्वालिटी। यह क्या क्वेश्चन है हमारा 105 नंबर क्वेश्चन है, रफ मिलिंग ऑपरेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है रफ मिलिंग के लिए? तो यह जो है सरफेस फिनिश की क्वालिटी, सरफेस फिनिश की क्वालिटी जो है रफ मिलिंग से इसका कोई उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 106 नंबर क्वेश्चन है, प्लेन मिलिंग की जाती है।
क्वेश्चन है, प्लेन मिलिंग की जाती है। क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्लेन मिलिंग की जाती है, ऑप्शन है फेस मिलिंग के लिए, next option T slot milling के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लैट सरफेसों की मशीनिंग के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है संकरे स्लॉटों की मशीनिंग के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फ्लैट सरफेसों की मशीनिंग के लिए जो है प्लेन मिलिंग की जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, इसके पॉइंट पर बात करते हैं। प्लेन मिलिंग एक ऑपरेशन क्या है कि यह एक ऑपरेशन है जिसमें पतले मिलिंग कटर के रोटेशन, जो कटर की रोटेशन होती, कटर की चाल के अक्ष के समानांतर प्लेन, फ्लैट और हॉरिजॉन्टल सरफेस बनाई जाती हैं, इसे स्लैब मिलिंग कहते हैं। इसे क्या कहते हैं हम लोग जो है स्लैब मिलिंग भी जो है कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 104 नंबर क्वेश्चन है, सॉरी 107 नंबर क्वेश्चन है। इंटरनल सरफेस की मशीनिंग के लिए टूल पर नॉर्मल क्लियरेंस एंगल होना चाहिए। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा 107 नंबर क्वेश्चन है, इंटरनल सरफेस की मशीनिंग के लिए, इंटरनल सरफेस की मशीनिंग के लिए टूल पर नॉर्मल क्लियरेंस एंगल होना चाहिए। ऑप्शन है जीरो डिग्री से सिक्स साठ छः डिग्री तक, नेक्स्ट ऑप्शन है सिक्सटी डिग्री से टेन डिग्री तक, नेक्स्ट ऑप्शन है एट डिग्री से दस degree plus secondary clearance, next option उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आठ डिग्री से दस डिग्री प्लस सेकेंडरी क्लियरेंस जो है होना चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन था हमारा इंटरनल सरफेस की मशीनिंग के लिए टूल पर नॉर्मल क्लियरेंस एंगल होना चाहिए। जो टूल होता है टूल पर नॉर्मल क्लियरेंस एंगल जो है कितना होना चाहिए, आठ डिग्री से दस डिग्री प्लस जो है सेकेंडरी क्लियरेंस जो है होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 108 नंबर क्वेश्चन है, यूनिवर्सल मिलिंग मशीन की टेबल, टेबल की अधिकतम स्विलिंग होती है। क्वेश्चन है हमारा 108 नंबर क्वेश्चन है, यूनिवर्सल मिलिंग मशीन के टेबल की अधिकतम स्विलिंग होता है कि जो टेबल होती है यूनिवर्सल मिलिंग मशीन की यह कितने डिग्री तक जो है रोटेट कर सकती है। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है दोनों डिग्री पर 30 डिग्री, दोनों साइडों पर 30 डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है एक साइड पर 30 डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है दोनों साइडों पर 45 डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है एक साइड पर 60 डिग्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों साइडों पर जो है 45 डिग्री पर जो है मूवमेंट किया जा सकता है। लेफ्ट और राइट दोनों साइड पर जो है 45 डिग्री पर जो है मूवमेंट किया जा सकता है यूनिवर्सल मिलिंग मशीन की जो है टेबल की।
देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं कि universal universal milling machine plain milling machine के समान होती है। जो हमारी यूनिवर्सल मिलिंग मशीन होती है यह प्लेन मिलिंग मशीन के समान ही होती है। इसका ड्राइविंग मैकेनिज्म साधारण होता है। जो ड्राइविंग मैकेनिज्म होता है जिसमें हमारी मैकेनिज्म गियर यंत्रावली लगी होती है, यह भी जो है साधारण होती है, लेकिन वर्क टेबल को घुमाने योग्य आधार पर लगाया जाता है। वर्क टेबल को क्या किया जाता है, घुमाने योग्य आधार बेस पर, जो जिसका बेस क्या करता है कि घूमता रहता है, उस पर जो है लगाया जाता है। इसकी सहायता से वर्क पीस की कटिंग टूल के सापेक्ष किसी भी कोण पर फीड किया जा सकता है, किसी भी कोण पर जो है फीड किया जा सकता है। इसकी वर्क टेबल को क्षैतिज तल से, जो बेस होता है वर्क टेबल की, ते बेस से जो है उसकी तल से दोनों साइडों पर अधिकतम 45 डिग्री के कोण पर घुमाया जा सकता है। यूनिवर्सल मिलिंग मशीन की जो है टेबल को क्षैतिज तल से जो है दोनों ओर 45 डिग्री पर जो है घुमाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 109 नंबर क्वेश्चन है, 109 नंबर क्वेश्चन है, मिलिंग मशीन में निम्नलिखित में से कौन से मानक टेपर का प्रयोग साधारणतः किया जाता है? क्वेश्चन है हमारा 109 नंबर क्वेश्चन है, मिलिंग मशीन में निम्नलिखित में से कौन सा से मानक टेपर का प्रयोग साधारणतः किया जाता है? ऑप्शन है Journo, next option Morse, next option है metric, next option Brown and Sharp, Brown and Sharp. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्राउन एवं शार्प टेपर का जो है प्रयोग किया जाता है मिलिंग मशीन में। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question हमारा 110 नंबर क्वेश्चन है, inter internal keyway can be cut by, internal keyway के द्वारा, कीवे के द्वारा काटी जाती है। ऑप्शन है शेपिंग मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रोचिंग मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है स्लॉटिंग मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी के द्वारा जो है इंटरनल कीवे जो है काटी जा सकती हैं। ऑप्शन था हमारा जो है शेपिंग मशीन के द्वारा, broaching machine, slotting machine, all of this, सभी के द्वारा जो है इंटरनल कीवे जो है काटी जा सकती हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question हमारा 111 नंबर क्वेश्चन है, डाउन मिलिंग ऑपरेशन सिर्फ पर ही कार्यान्वित की जा सकती है। क्वेश्चन है हमारा, down milling operation should only be performed on, down milling operation सिर्फ पर ही कार्य कार्यान्वित की जाती है। ऑप्शन है सख्त machine, riding machine, next option plain milling machine, next option है riding machine with backlash eliminator, प्रतिक्षेप या बैकलेस एलिमिनेटर युक्त सख्त machine, next option hand milling machine. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C ride machine with backlash eliminator, प्रतिक्षेप या बैकलेस एलिमिनेटर युक्त सख्त मशीन का जो है प्रयोग किया जाता है। डाउन मिलिंग ऑपरेशन क्वेश्चन था हमारा, डाउन मिलिंग ऑपरेशन सिर्फ पर ही कार्यान्वित की जा सकती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है हमारा 112 नंबर क्वेश्चन है, ब्राउन एवं शार्प टेपर किसमें प्रयुक्त होते हैं? क्वेश्चन है हमारा ब्राउन एंड एवं शार्प टेपर किसमें प्रयुक्त होते हैं? ऑप्शन है लेथ पर, नेक्स्ट ऑप्शन है शेपर पर, नेक्स्ट ऑप्शन ड्रिल पर, नेक्स्ट ऑप्शन है मिलिंग पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D milling machine पर जो है ब्राउन एंड शार्प टेपर का जो है प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। ब्राउन एवं शार्प टेपर मिलिंग मशीन में प्रयुक्त होते हैं। किसमें? मिलिंग मशीन में जो है प्रयुक्त होते हैं। ब्राउन और शार्प प्रणाली में तीन इंडेक्सिंग प्लेट होते हैं। ब्राउन एंड शार्प प्रणाली में हमारे जो तीन इंडेक्सिंग प्लेट होते हैं और, और प्रत्येक प्लेट में छह छिद्र वृत्त होते हैं। प्रत्येक में जो है छह छिद्र वृत्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 113 नंबर क्वेश्चन है, machining of which the following materials requires less cut force. निम्नलिखित सामग्री में से किसमें कम कर्तन, कम कटिंग, कटिंग बल मशीन के लिए किया जाता है? ऑप्शन, यह क्वेश्चन जो है हमारा इसरो टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है टाइटेनियम, नेक्स्ट ऑप्शन है स्टेनलेस स्टील, जंग रोधी स्टील, नेक्स्ट ऑप्शन है एल्यूमिनियम, नेक्स्ट ऑप्शन है कास्ट आयरन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D aluminium. Aluminium metal के लिए जो है कम कटिंग फोर्स जो है, कम कटिंग बल जो है लगता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एल्यूमिनियम अन्य दिए धातुओं की अपेक्षा तन्य सॉफ्ट मशीन योग्य होता है। जो एल्यूमिनियम होता है यह बहुत ही सॉफ्ट मेटल होता है, अतः इसके मशीनिंग के लिए कम कटन कर्तन बल की आवश्यकता है, कम कटिंग बल की जो है आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 114 नंबर क्वेश्चन है, Brown and sharp taper is generally used in.
भूरे एवं नुकीले टेपर का प्रयोग सामान्यतः इसमें होता है। ऑप्शन है लेथ, नेक्स्ट ऑप्शन है milling machine, next option shapers, next option है ड्रिल्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, milling machine में जो है प्रयोग किया जाता है, मिलिंग मशीन में इसका जो है प्रयोग होता है। क्वेश्चन था हमारा 114 नंबर क्वेश्चन था, brown and sharp tapers is generally used in milling machine में जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 115 क्वेश्चन है, मिलिंग ऑपरेशन में फीड रेट दर्शाया जाता है। क्वेश्चन हमारा 115 नंबर क्वेश्चन है, मिलिंग ऑपरेशन में फीड रेट दर्शाया जाता है। ऑप्शन है मिलीमीटर प्रति टूथ से, नेक्स्ट ऑप्शन है मीटर प्रति मिनट से, नेक्स्ट ऑप्शन है मिलीमीटर से, नेक्स्ट ऑप्शन है मिलीमीटर प्रति आरपीएम से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिलीमीटर प्रति टूथ से जो है दर्शाया जाता है। मिलिंग मशीन मशीन में फीड रेट को जो है मिलीमीटर प्रति टूथ से जो है दर्शाया जाता है। इसके देखिए पॉइंट पर बात करते हैं। मिलिंग ऑपरेशन में फीड देने के लिए कई विधियां हैं। अगर हम मिलिंग मशीन में जो फीड देने की कई विधियां होती हैं, इसीलिए फीड की उत्तर कई प्रकार से की जा, जा सकती है। फीड की जो उत्तर होता है यह कई प्रकार से जो है दिया जा सकता है। फीड व्यक्त करने के लिए सर्वोत्तम विधि कटर के प्रत्येक दांते द्वारा मशीनित की गई दूरी, मशीनित की गई दूरी मीटर मिलीमीटर प्रति दांते, प्रत्येक दांते द्वारा मशीनित की गई दूरी को कटर के दांते की संख्या से गुणा करके फीट प्रति चक्कर ज्ञात किया जाता है। इसे दांतों की संख्या से जो चक्कर होता है दांतों की संख्या से जो है गुणा करके जो है ज्ञात किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 116 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा 116 नंबर क्वेश्चन है, 83 दांते युक्त किसी गियर को मिल करने के लिए इंडेक्सिंग पद्धति का प्रयोग किया जाता है। कौन सी इंडेक्सिंग पद्धति का जो है प्रयोग किया जाता है? तिरासी दांतों युक्त दांते युक्त युक्त किसी गियर को मिल करने के लिए, अगर तिरासी दांतों का जो है गियर काटने के लिए इंडेक्सिंग पद्धति का प्रयोग करते हैं, कौन सी इंडेक्सिंग पद्धति का जो है प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है simple indexing, next option compound, next option differential, next option है रैपिड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, differential indexing का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 117 नंबर क्वेश्चन है, 19 डिग्री 40 मिनट के कोण को इंडेक्स करने के लिए किस इंडेक्स प्लेट की आवश्यकता होती है? क्वेश्चन है हमारा चालीस सॉरी उन्नीस डिग्री चालीस मिनट के कोण को इंडेक्स करने के लिए इंडेक्स प्लेट की आवश्यकता होती है। ऑप्शन है प्लेट वन, नेक्स्ट ऑप्शन है plate two, next option plate three, next option none of this. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्लेट टू का जो है प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग करते हैं? प्लेट टू का जो है प्रयोग किया जाता है। चालीस डिग्री सॉरी उन्नीस डिग्री चालीस मिनट को जो है के कोण को इंडेक्स करने के लिए इंडेक्सिंग प्लेट की आवश्यकता होती है। प्लेट नंबर दो की जो है आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 118 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा 118 नंबर क्वेश्चन है, एक डायरेक्ट इंडेक्सिंग ऑपरेशन के लिए एक इंडेक्सिंग अटैचमेंट जिसके साथ 24 स्लॉटों वाली इंडेक्स प्लेट लगी है। क्या है कि 24 स्लॉटों वाली इंडेक्स प्लेट लगी है का प्रयोग करके किया जाता है। वर्क पीस पर निम्नलिखित में से डिवीजनों का कौन सा सेट मिलिंग नहीं किया जा सकता है? कौन सा सेट जो है मिलिंग नहीं किया जा सकता है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। यह कौन सा जो है 24 से जो पूरी पूरी तरीके से जो है डिवाइड हो जाएंगे, ये भी हमारा हो जाएगा, 24 से कट जाएगा, 12 से कट जाएगा, 8 से भी कट जाएगा। ऑप्शन जो है ए से भी कट जाएगा, बी वाले ऑप्शन से भी कट जाएगा, सी वाले भी सी सी वाले ऑप्शन से नहीं कटेगा, डी वाले भी ऑप्शन से जो है कट जाए। यह क्या कह रहा है, सेट मिलिंग नहीं किया जा सकता। तो हमारा जो है सी वाले ऑप्शन 7 और 5 से जो है 24 जो है पूरी पूरी तरीके से डिवाइड नहीं होगा, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है 119 नंबर क्वेश्चन है, रैक के दांत की थिकनेस मापी जाती है। क्वेश्चन है हमारा 119 नंबर क्वेश्चन है, रैक के दांत की थिकनेस मापी जाती है। आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है यूनिवर्सल वर्नियर कैलिपर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन है गियर टूथ वर्नियर कैलिपर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लेंस माइक्रोमीटर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन है गियर स्ट्रेसर द्वारा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, gear tooth vernier caliper द्वारा जो है नापा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन था हमारा 119 नंबर, रैक के दांत की थिकनेस मापी जाती है गियर टूथ वर्नियर कैलिपर द्वारा जो है दांतों की जो है थिकनेस जो है गियर के दांतों की थिकनेस जो है मापी जाती है।
देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। गियर टूथ वर्नियर कैलिपर से रीडिंग वैसे ही ले, लेते हैं जैसे कि साधारण वर्नियर कैलिपर से लेते हैं। जो हमारा गियर टूथ वर्नियर कैलिपर होता है, जिस प्रकार से हम साधारण वर्नियर कैलिपर का प्रयोग करते हैं उसी प्रकार से हम जो है गियर टूथ वर्नियर कैलिपर का भी प्रयोग करते हैं। इसके दोनों स्केलों की रीडिंग अलग-अलग ली जाती है। जो गियर टूथ वर्नियर कैलिपर होता है इसकी दोनों स्केलों की जो रीडिंग होती है अलग-अलग लेते हैं। इसको प्रयोग में लाने के लिए गियर के दांतों की कंडीशन कार्डिनल अडेंडम के साइज के अनुसार वर्टिकल स्केल पर रीडिंग सेट करते हैं और दांत की कडिल थिकनेस की माप लेने के लिए हॉरिजॉन्टल स्केल का प्रयोग में लाया जाता है। गियर टूथ वर्नियर कैलिपर का प्रयोग गियर के दांतों का कडिल अडेंडम, कडिल तथा क-, और कडिल थिकनेस अर्थात पिच सर्कल पर दांते, दांतों की जो है मोटाई 0.02 मिलीमीटर की सूक्ष्मता में मापने व चेक करने के लिए किया जाता है। गियर टूथ वर्नियर कैलिपर से जो है 0.02 मिलीमीटर की सूक्ष्मता में जो है दांतों की मोटाई को जो है चेक करने के लिए जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 120 नंबर क्वेश्चन है, बोरिंग ऑपरेशन में टूल का point one point five five millimetre विस्थापित होने पर के बराबर व्यास में बदला जाएगा। क्वेश्चन हमारा 120 नंबर क्वेश्चन है, बोरिंग ऑपरेशन में टूल के पॉइंट के 1.5 मिलीमीटर विस्थापन होने पर टूल के जो पॉइंट होगा उसको जो है 1.5 मिलीमीटर विस्थापन करने पर के बराबर व्यास में बदला जाएगा। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी सिकंदराबाद में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है 0.73 मिलीमीटर, नेक्स्ट ऑप्शन 1.5 मिलीमीटर, नेक्स्ट ऑप्शन है 3 मिलीमीटर, नेक्स्ट ऑप्शन है 6 मिलीमीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, 3 millimetre जो है विस्थापित किया जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question हमारा 121 नंबर क्वेश्चन है। 121 नंबर क्वेश्चन है, कटर मेंडल पर बंधी हुई एक इंडेक्स प्लेट का प्रयोग रेक फेस ग्राइंडिंग के लिए कटर की पोजीशन के लिए किया जाता है। किसकी? रेक फेस ग्राइंडिंग के लिए कटर की पोजीशन के लिए किया जाता है। टूल रेस्ट को कटर के दांते, दांत के रेक फेस पर प्रत्यक्षतः रखने के बजाय इंडेक्स प्लेट की नोस में लोकेट करती है। अलग इंडेक्स प्लेट की आवश्यकता हो, होती है क्योंकि यह क्वेश्चन जो है आरआरबी सिकंदराबाद में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन है टूथ रेस्ट कटर को रेक फेस पर प्रत्यक्ष पोजीशन पे नहीं रखा जा सका। नेक्स्ट ऑप्शन है इंडेक्स प्लेट का प्रयोग करना अधिक आसान होता है। नेक्स्ट ऑप्शन कटर बुरी तरीके से घिस गया है। नेक्स्ट ऑप्शन इस कार्य के लिए केवल यही विधि है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कटर बुरी तरीके से जो है घिस गया है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। कटर मेंडल में बंधी हुई हुई एक इंडेक्स प्लेट का प्रयोग रेक फेस ग्राइंडिंग के लिए कटर की पोजीशन के लिए किया जाता है। कटर को हमें क्या करना है कि ग्राइंड करने के लिए किया जाता है। टूल रेस्ट को कटर के दांत के रेक फेस पर प्रत्यक्ष रखने के बजाय प्रत्यक्ष रखने के बजाय इंडेक्स प्लेट की नोज पर लोकेट करती है। जो इंडेक्स प्लेट की नोज होती है उस पर लोकेट करता है। हम अलग इंडेक्स प्लेट की आवश्यकता होती है क्योंकि इंडेक्स प्लेट का प्रयोग करना अधिक आसान होता है। क्या होता है? अधिक आसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 123 नंबर क्वेश्चन है, वर्म शाफ्ट के एक पूर्ण चक्कर में वर्म व्हील घूमता है। क्वेश्चन है हमारा 123 नंबर क्वेश्चन है, वर्म शाफ्ट के एक पूर्ण चक्कर में वर्म व्हील घूमता है। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी तिरुवनंतपुरम में पूछा हुआ क्वेश्चन। ऑप्शन है चक्कर का एक बटे दसवां भाग, नेक्स्ट ऑप्शन चक्कर का एक बटे बीसवां भाग, नेक्स्ट ऑप्शन है चक्कर का एक बटे पच्चीसवां भाग, नेक्स्ट ऑप्शन चक्कर का एक बटे चालीसवां भाग। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चक्कर का एक बटे चालीसवां भाग जो है मूवमेंट करता है, घूमता है। क्वेश्चन था 123 नंबर क्वेश्चन है, वर्म शाफ्ट की एक पूर्ण चक्कर में वर्म व्हील घूमता है, चक्कर का एक बटे चालीसवां भाग जो है घूमता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। इंडेक्स हेड में 40 दांतों वाला एक वर्म व्हील जो इंडेक्सिंग हेड स्पेंडल के साथ जुड़ा रहता है। जो इंडेक्सिंग हेड होता है, इंडेक्सिंग हेड में जो है 40 दांत दांत वाला एक वर्म व्हील होता है। क्या आता है? वर्म व्हील होता है जो इंडेक्स हेड स्पेंडल के साथ जुड़ा रहता है। इंडेक्स, इसको इंडेक्स क्रैंक के साथ लगे एक सिंगल थ्रेडिंग वर्म के साथ जोड़ दिया जाता है। वर्म व्हील में 40 दांते होते हैं, वर्म व्हील में 40 दांते होते हैं। वर्म शाफ्ट के एक पूर्ण चक्कर में वर्म व्हील एक बटे चालीस चक्कर जो है घूमेगा, एक बटे चालीस जो है घूमेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 124 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी चेन्नई में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। डिवाइडिंग हेड में वर्म और वर्म व्हील का गियर अनुपात पचास अनुपात एक होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है, डिवाइडिंग हेड की वर्म शाफ्ट पर सिंगल स्टार्ट वर्म होती है, सिंगल स्टार्ट जो है थ्रेड कटी होती है। क्रैंक के 20 चक्कर में स्पिंडल 180 डिग्री घूमता है। नेक्स्ट ऑप्शन है रैपिड इंडेक्सिंग के लिए वर्म और वर्म व्हील घूमता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। जो डिवाइडिंग हेड और में वर्म और वर्म व्हील का गियर अनुपात जो है पचास अनुपात एक दिया है, लेकिन होता कितना है, चालीस अनुपात जो है एक होता है। कितना होता है, बीस अनुपात एक होता है, सॉरी बीस अनुपात एक होता है। देखिए इसमें पॉइंट में दिए गए इंडेक्सिंग एक अटैचमेंट है, इंडेक्सिंग एक अटैचमेंट है जिसका प्रयोग जॉब को दिए गए कोण पर से घुमाया जाता है। इंडेक्सिंग हेड में वर्म और वर्म व्हील का गियर अनुपात बीस अनुपात एक होता है। कितना होता है, बीस अनुपात एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 125 नंबर क्वेश्चन है, डायरेक्ट इंडेक्सिंग प्लेट में प्रायः होल्स के तीन सर्कल होते हैं। क्वेश्चन है हमारा 125 नंबर क्वेश्चन है, डायरेक्ट इंडेक्सिंग प्लेट में प्रायः होल्स के तीन सर्कल होते हैं। ऑप्शन है यथाक्रम जो है फाइव, दस और पंद्रह होल्स। नेक्स्ट ऑप्शन है दस, बीस, तीस होल्स। नेक्स्ट ऑप्शन है चौबीस, तीस, छत्तीस होल्स। नेक्स्ट ऑप्शन है बीस, चालीस, साठ होल्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यथाक्रम चौबीस, तीस और साठ होल्स जो है होते हैं डायरेक्ट इंडेक्सिंग में। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, डायरेक्ट इंडेक्सिंग के बारे में बात करते हैं। इसे रेपिडेया क्विक इंडेक्सिंग इंडेक्सिंग भी कहते हैं। जो डायरेक्ट इंडेक्सिंग होती है इसे हम लोग और किस नाम से जानते हैं, रेपिडेया क्विक इंडेक्सिंग के इंडेक्सिंग भी जो है कहते हैं। इस विधि द्वारा इंडेक्सिंग करने के लिए पहले वर्म व्हील को वर, वर्म को वर्म व्हील से अलग किया जाता है। क्या किया जाता है, जो वर्म व्हील होता है वर्म व्हील वर्म और वर्म व्हील से जो है अलग किया जाता है, तब डायरेक्ट इंडेक्सिंग प्लेट को का प्रयोग किया जाता है। तब जो है डायरेक्ट इंडेक्सिंग प्लेट का प्रयोग किया जाता है। डायरेक्ट इंडेक्सिंग प्लेट अधिक उपयोगी बनाने के लिए तीन प्लेट सर्किल सर्किल्स होते हैं। सर्किल्स जिसमें चौबीस, तीस और छत्तीस बराबर दूरी के होल्स उपलब्ध कराए जाते हैं। डायरेक्ट इंडेक्सिंग में हमारे चौबीस, तीस और छत्तीस होल्स जो हैं बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इंडेक्सिंग हेड के क्रैंक का एक चक्कर स्पिंडल को घूमता है। क्वेश्चन है हमारा एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इंडेक्सिंग हेड के क्रैंक का एक चक्कर, इंडेक्सिंग हेड के क्रैंक का एक चक्कर स्पिंडल को घुमाता है। ऑप्शन है नाइन नौ डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है एटीन डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है फोर्टी डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है 45 डिग्री। यहाँ पर जो है क्या होना चाहिए कि यहाँ पर जो है 90 डिग्री होना चाहिए। कितना? 90 डिग्री जो है मूवमेंट करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 90 डिग्री यहाँ पर होना चाहिए ए वाले ऑप्शन में। यह कितना घुमाता है? 90 डिग्री जो है घुमाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक सौ क्वेश्चन हमारा यूनिवर्सल मिलिंग में होता है। क्वेश्चन है यूनिवर्सल मिलिंग मशीन में होता है। ऑप्शन है क्विक रिटर्न अरेंजमेंट, शीघ्र प्रतिगमन व्यवस्था। नेक्स्ट ऑप्शन है इंडेक्स अरेंजमेंट, इंडेक्सिंग व्यवस्था। नेक्स्ट ऑप्शन है full proof arrangement, full proof व्यवस्था। नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B indexing arrangement, indexing की व्यवस्था रहती है। क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन है यूनिवर्सल मिलिंग में होती है इंडेक्सिंग व्यवस्था जो है होती है। क्या होती है कि यूनिवर्सल मिलिंग में जो है इंडेक्सिंग की व्यवस्था होती है। ये इस प्रकार से जो है हमारे इंडेक्सिंग की जो है अटैचमेंट की जो है विधि देख सकते हैं, इस प्रकार से जो है होती है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। यूनिवर्सल मिलिंग मशीन में इंडेक्सिंग व्यवस्था होती है। इसके द्वारा कार्यखंड की परिधि को यथार्थता पूर्वक अनेक बराबर भागों में जो है बांटा जाता है। इंडेक्सिंग के माध्यम से जो अनेक बराबर भागों में भी जो है बांटा जाता है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।